नमस्कार, आप देख रहे हैं वी Time News. बढ़ते हैं झारखंड की खबरों की ओर।
ईडी सीबीआई होश में आओ। होश में आओ, होश में आओ। ईडी सीबीआई होश में आओ। होश में आओ, होश में आओ। नरेंद्र मोदी होश में आओ।
झारखंड मुक्ति मोर्चा के कार्यकर्ता हुए एकजुट, निकाले न्याय मार्च पदयात्रा रैली, कहा जेल का ताला टूटेगा, हेमंत सोरेन छूटेगा। सिसई प्रखंड से बड़ी खबर के साथ मैं कृष्णा कुमार साहू। आई जानते हैं खबर विस्तार से। सिसई प्रखंड के झारखंड मुक्ति मोर्चा के वरिष्ठ सक्रिय कार्यकर्ता और आदिवासी समुदाय के हजारों की संख्या में महिला और पुरुष दिन शुक्रवार को शिवनाथपुर डहुटोली गांव के सरना स्थल में एकजुट हुए और हेमंत सोरेन के समर्थन में सरना स्थल में पूजा पाठ कर उनके स्वास्थ्य और जेल से बाहर आने के लिए मां सरना और ईश्वर से विनती प्रार्थना किया। झामुमो के केंद्रीय कमेटी के सदस्य अमर टोपो और जेएमएम बिसूत्री प्रखंड अध्यक्ष नगर पंचायत के मुखिया रवि उरांव के अगुवाई में शिवनाथपुर डोहटोली सरना स्थल से न्याय मार्च पदयात्रा रैली निकाला गया, जो शिवनाथपुर गांव से होते हुए पंडरानी गांव तक चार किलोमीटर की दूरी तय कर न्याय मार्च रैली सभा के रूप में तब्दील हो गई। झारखंड मुक्ति मोर्चा के कार्यकर्ताओं ने कहा कि सरकार अपने चार वर्षों के कार्यकाल में झारखंड राज्य में निवास करने वाले सभी वर्ग, धर्म, जाति के महिला, पुरुष, गरीब, किसान, मजदूर लोगों को विभिन्न प्रकार के कल्याणकारी योजना निकालकर लाभ देने का काम किया है। परंतु राज्य में आदिवासी मुख्यमंत्री होने के कारण केंद्र में बैठी मोदी सरकार ने ईडी का सहारा लेकर झूठे आरोप में फंसाकर आदिवासियों के मसीहा मुख्यमंत्री श्री हेमंत सोरेन को जेल भेजने का काम किया है, जिसको लेकर झामुमो और आदिवासी समाज सहित कार्यकर्ताओं में आक्रोश है। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री के न्याय के लिए न्याय मार्च यात्रा राज्य के सभी जिलों, प्रखंड एवं गांव-गांव में निकाला जा रहा है। अगर शीघ्र ही मुख्यमंत्री को जेल से नहीं छोड़ा जाता है तो झारखंड मुक्ति मोर्चा के सभी कार्यकर्ता उग्र आंदोलन करेंगे। पद यात्रा रैली में कार्यकर्ताओं के हाथों में झारखंड मुक्ति मोर्चा का झंडा लहरा रहा था और कार्यकर्ता हेमंत सोरेन के समर्थन में जेल का ताला टूटेगा, हेमंत सोरेन छूटेगा, केंद्र सरकार होश में आओ, झारखंड में ईडी और सीबीआई की मनमानी नहीं चलेगी, नरेंद्र मोदी हाय हाय, कैसे लिया झारखंड, लड़ के लिया झारखंड का नारा लगा रहे थे।
हम लोग का झारखंड है, कभी झुकेगा ना कभी झुकने वाला है। हम लोग जाग चुके हैं, आदिवासी को जगाने का कोई ज़रूरी नहीं है, बल्कि यहाँ आदिवासी भर नहीं मूलवासियों हम लोग को सहा मतलब सहयोग कर रहे हैं और हम लोग को पूरा सपोर्ट कर रहे हैं। हम लोग ये आंदोलन जब तक हम लोग का हेमंत सोरेन का रिहाई ना मिले, उसका प्रमाण ना मिले, उसको न्याय ना मिले, तब तक ये आंदोलन हम लोग का पूरा झारखंड में ये जारी रहेगा। और इतना भी आए गए बहुत ऐसा जो मुख्यमंत्री जो उसके यहाँ कोई ईडी का जांच नहीं हुआ, कौन सा उन लोग का दूध का धोवल थे भाजपा के लोग, कितना आए गए कितना, लेकिन ईडी के लिए कोई किसी को जांच नहीं हुआ। और जैसे ही हम लोग का बहुमत आदिवासी के सरकार जैसे ही बैठे और उन लोग ने इतना प्रताड़ित करने लगे कि वो इतना बहुत मुश्किल से वो इतना चार साल गुजारे, बहुत मुश्किल से इतना योजना लाए, उनके बावजूद भी उनको इस तरह का उस, उसको दोगलाई नीति लगाकर और उनसे ये प्रताड़ित किया जा रहा है। लेकिन ये झारखंड है, झारखंड झारखंड ना झुकेगा ना झारखंड झुकने वाला है। ये हेमंत सोरेन का देन है और ये हमेशा के लिए रहेगा।
2019 में जैसे ही हेमंत सोरेन की सरकार आई और जनता ने बहुमत देके हेमंत सोरेन को मुख्यमंत्री पद तक पहुंचाया और जनता ने फैसला किया कि केंद्र की बीजेपी सरकार को झारखंड से हटाया जाए। इस तरह से जनता का निर्णय जो हुआ, उसको देखते हुए और हेमंत सोरेन के काम को देखते हुए बीजेपी सरकार और बीजेपी के जो नेता लोग हैं, वे बौखला गए हैं और हमारे मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को झूठ, झूठा आरोप लगाकर उनको फंसाया जा रहा है। उनके विकास कार्यों को देखकर वे विचलित और घबरा गए हैं। उनका विकास ने हर घर तक पहुंचा, जैसे स्वर्जन पेंशन योजना, नरेगा में गाय सेट, बकरी सेट, उसके अलावे स्वर्जन पेंशन योजना और अनेक शिक्षक शिक्षाएँ का, जिसे पारा शिक्षक का जो मांग था, वर्षों मांग था, उनको भी सम्मान देने का काम किया। और यहाँ पर आंगनबाड़ी सेविका है, वे लोग भी बीजेपी सरकार में आंदोलन किए और उनका मांग पूरा नहीं हुआ। उनको मांग जब करने गए उन, उन पर लाठी बरसाया गया। पर जैसे ही हेमंत सोरेन का सरकार आया, उनको सम्मानित किया गया, मानदेय के माध्यम से उनको सम्मानित किया गया। और अनेक तरह की योजना जो हमारे हेमंत सोरेन सरकार आपके द्वार कार्यक्रम चला के हर घर तक योजना को पहुंचाया। हर जनता, हर आदिवासी और मूलवासी यहाँ पर संतुष्टि महसूस कर रहे थे और सरकार को शाबाशी दे रहे थे। पूर्व की सरकार को लोग विरोध करते थे, लेकिन हेमंत सरकार को लोग समर्थन कर रहे थे और उनको आशीर्वाद देने के लिए उनके आवास जाते थे, ऑफिस जाते थे। उसी को देखते हुए घबरा के अगला चुनाव को देखते हुए, लोकसभा और विधानसभा चुनाव को देखते हुए बीजेपी सरकार, मोदी सरकार ने पंजेसर उनको साजिश रचा कि इसको अगर हम लोग नहीं रोकते हैं तो यहाँ का मूलवास, आदिवासी और मूलवासी का मसीहा बन जाएगा। इस तरह की उनका सोच हुआ और उनको गिरफ्तार करके ईडी के हवाले किया और ईडी को साजिश रचवा के उनको गिरफ्तार किया।